Welcome to our new blog. आज हम जेनी के बारे में बताने लगे हैं। जेनी हमारी लाइफ में कैसे आई, मतलब क्या क्या हुआ था, बहुत कुछ है जो बताने वाला है। और ये कौन सा लैब है, मतलब लोग काफ़ी लोग पूछते हैं कि ये कौन सा लैब है, ये इतना गोलू मोलू क्यों है। हमने तो बहुत सारे लैब देखे, वो काफ़ी पतले होते हैं, ये इतना गोलू मोलू क्यों है और मतलब इतना क्यूट कैसे है, ये कौ, कौन सी breed है। तो आज हम इसी के बारे में बात करेंगे। तो जेनी मतलब जब हमारे पास आई तो इसकी ये थी पच्चीस दिन की थी। इसको हमने बाहर से इंपोर्ट करवाया था, मतलब बाहर से ऐसे था कि मैं उस टाइम पे एक बहुत इंक्वायरी कर रहा था कि मैं कौन सा dog लूँ, कौन सा dog लूँ। तो सभी मेरे को लैब का ही बोला। तो मैंने ना हर ब्रीडर के पास गया लैब पता करने, बट मेरे को लैब ना कोई अच्छी क्वालिटी का जो ज़्यादातर ना मिक्स breed मिक्स breed ही दिख रहे थे। तो फिर एक मेरा फ्रेंड है बाहर रहता है, मैंने उससे बात की कि ऐसे ऐसे, मैं एक्चुअली नॉर्मली उससे बात कर रहा था शाम को, मैं जैसे करता वो कनाडा में है, तो मैंने उससे बात की कि ऐसे ऐसे मुझे ना एक यार dog लेना है, मिल नहीं रहा। उसने बोला कि आ, मैं यहाँ से पता करूँ, तो मैंने कहा कर ले। कहता कि मैंने आना है तो मैं साथ में भी लेके आ सकता हूँ। तो वो कुदरती बात हुई, उसने पता किया तो उसको मिल गया, तो फिर वो लेके यहाँ पे आ गया। तो मैंने घर पे किसी को बताया नहीं था कि मैं dog रखने वाला हूँ, मतलब ऐसे पेट रखने वाला हूँ घर पे। तो हुआ क्या कि फिर मैं वो जैसे आया लेके तो घर पे ले आया, तो मैंने क्या किया, मैंने बिना बताए मैंने सोचा चलो सरप्राइज़ देता हूँ घर पे। तो मैं ना <laughs> इसको उठा के सीधा उसके घर गया, वहाँ से लिया और यहाँ पे घर पे पहुँच गया। तो जैसे ही घर पे पहुँचा तो पापा ने देखा, पापा ने कहा कि कोई पेट नहीं रखना है। उनका भी मतलब एक्चुअली वो भी इसलिए ऐसे बोले क्योंकि उन्होंने पहले एक पेट रखा था, कोई उठा के ले गया था, तो काफ़ी दुख वगैरह हुआ होगा। तो उन्होंने बोला कि नहीं रखना, अब नहीं रखना। आ, मतलब उनका उन्होंने बताया नहीं रीज़न, बट हमें पता है रीज़न। तो उन्होंने बोला कि हमने नहीं रखना। तो मैंने कहा ठीक है। तो मैं तो अब इसको वापस करने वाला था नहीं, क्योंकि छोटे होते बड़ी क्यूट थी, बहुत ही ज़्यादा क्यूट थी। तो इसको देख के दिल का छोड़ने को दिल नहीं करता था। तो फिर मैंने ना, मैं उस टाइम पे लुधियाना पे जॉब करता था, तो मैं लुधियाना चला गया, यहाँ से एक सौ पैंतीस किलोमीटर दूर जॉब करता था। तो वो मैं इसको साथ में ही ले गया, बस में ही ले गया। और एक टोकरी थी मेरे पास, आज भी वो टोकरी मेरे पास है जिसमें इसको लेके आया था। इतनी सी टोकरी है, वो टोकरी मैंने कभी उसमें अब इसका सामान रखा हुआ है, तो मैं इसको ले गया वहाँ पे, तो लुधियाना में ले गया। लुधियाना से फिर मैं वहाँ पे ऑफिस सुबह जाता था, फिर दोपहर में वापस आता था इसको देखने के लिए, फिर ऑफिस चला जाता था। फिर बीच में इतने चक्कर लगने लगे, मतलब ऑफिस से बार बार घर पे आके देखता था कि ये ठीक है, ठीक है, ठीक है। तो फिर जैसे शनिवार आता था तो घर पे लेके आता था, तो घर पे भी घर पे नहीं लेके आता था। जैसे शनिवार आया तो कभी अपने बुआ के घर छोड़ दिया, कभी अपने फ्रेंड के घर छोड़ दिया। तो ऐसे ही मैंने इसको बड़ी, इसने बड़ी जगह सैर की है, छोटे होते कभी अलग अलग जगह है, कभी अपने भाभी के घर पे छोड़ दिया। तो ऐसे करते करते तो मैंने एक दिन बोला कि ना, फिर नेक्स्ट सैटरडे आ गया। नेक्स्ट सैटरडे जब मैं जब अगला शनिवार आया तो मैं फिर इसको घर पे लेके आया। तो मैंने बोला कि इसको आप ना पाँच दिन रखो, पाँच दिन के बाद मैं इसको वापस कर दूँगा, जहाँ से मैं लेके आया हूँ उसको मैं दे आऊँगा। तो अभी मैंने उनको ये भी नहीं बताया था कि मैंने बाहर से इम्पोर्ट कराई, नहीं तो वो बोलते कि इतना महंगा क्यों लिया। तो फिर ना मैं इसको ले आया, मैं इसको लेके ना घर पे रख दिया। तो जैसे ही इसको घर पे रखा, एक दिन गुजरा, दो दिन गुजरे, तो ना पापा का ना इससे लगाव बढ़ने लगा, क्योंकि ये हरकतें ऐसी करती थी। एक एक बार तो क्या किया इसने, नीचे गई, पापा चाय पी रहे थे, तो ना न्यूज़पेपर रखा था टेबल पे, टेबल के ऊपर चाय रखी हुई थी न्यूज़पेपर के ऊपर। तो इसने क्या किया, न्यूज़पेपर पकड़ के खींच दिया और चाय सारी इसके ऊपर गिर, थोड़ी सी चाय गिरी, पापा ने उसी टाइम पकड़ा, इसको न लाया। तो उसके बाद पापा का जैसे जैसे प्यार बढ़ता गया, तो मैं अगले हफ्ते वापस आया। अगले हफ्ते वापस आया तो मैं कहा चलो इसको ना दे आता हूँ। तो ना पापा बोलते नहीं अगर रखना है तो रख लो, फिर कोई बात नहीं। <laughs> तो तब से ही ये हमारे साथ है। उसके बाद मैं भी थोड़ा बाहर भी चला गया, तब भी फिर पापा मम्मी ही इसको संभालते थे। फिर इसके बाद इसके दस बच्चे भी हुए थे, वो डॉक्टर ने बोला था कि करवा लो एक बार, एक बार करवाना ज़रूरी होता है। तो हमने इसको एक बार करवाया, तो दस बच्चे हुए। वो बड़ी शरारतें करते थे, वो कभी पापा की जुराबें उठा के इधर ले जाते थे। मगर जब जब इसके बच्चे करवाए थे ना, तो समझ लो कि सारी सारी रात नींद नहीं आती, क्योंकि उस टाइम ठंड का मौसम था। तो और ठंड के मौसम में वो बच्चे हम टोकरी के अंदर रखते थे, तो वो बाहर उछल के बाहर निकल जाते, इतने शरारती थे, इतने इसकी ब्रीड इतनी हैवी थी कि और इतने शरारती थे कि बाहर निकल जाते थे। तो वो इतनी जल्दी मतलब ग्रो कर रहे थे, इतनी अच्छी ब्रीड ब्रीड के बच्चे हुए कि वो फर्श पे चले थे और रात को बारह बारह बजे चें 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 आवाज़ें आती थी। तो इसलिए फिर ना वो फिर हम क्या करते थे, फिर हमने ना आसपास ना उसकी बॉर्डर बना दिया कि वो छलांग लगा, वो उससे बाहर निकल जाता था। तो फिर ऐसे ऐसे करके और एक सामने ब्रीड लिया। उसके बाद फिर रोस्को हुआ। रोस्को को आपने मेरे इंस्टाग्राम रील्स पे देखा होगा। अगर आपने इंस्टाग्राम अकाउंट को भी फॉलो नहीं किया, इंस्टाग्राम अकाउंट को फॉलो कर ले। वहाँ पे जेनी के अभी सेवनटीन थाउजेंड फॉलोअर होने वाले हैं और बहुत अच्छी अच्छी रील्स है, बहुत लोग लाइक करते हैं। तो अभी क्या है, और ये कौन सी ब्रीड है, ये है इंग्लिश लैब। देखो लैब दो तरह की होती है, ठीक है, एक होती है अमेरिकन लैब, एक होती है इंग्लिश लैब। लोगों का बहुत डाउट है, लोग ना मैसेज कर देते हैं ऐसे ही फालतू में, बिना मतलब बिना पूछे बगैर कि कौन सी वजह से यार आपने बड़ा मोटा कर दिया, यार ये कर दिया, यार इसको एक्सरसाइज कर, यार इंग्लिश लैब होते यहाँ से उनका जो स्किन है ना वो अमेरिकन लैब से थोड़ी सी ज़्यादा होती है, हैवी होती है, उनका मांस लटका होता है। हाँ, इंग्लिश और अमेरिकन लैब को अगर मिक्स कराओगे तो वो थोड़ा अजीब होगा, वो पतला भी हो सकता है, मोटा भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो आप उसको जज मत किया करिए। इंग्लिश लैब थोड़ा हैवी होगा ही होगा, उसको चाहे आप कम खाना भी डालो ना तब भी हैवी होगा, बस उसको थोड़ा सा चलाते रहो फैलाते रहो, वो चलती रहेगी। अब ये साढ़े ग्यारह साल की एक बिच है जो फिर भी गेम भी खेलती है, सब कुछ करती है, सीढ़ियाँ चढ़ के ऊपर आ जाती है, तो ऊपर नीचे करते थे। अगर आप बोलते हो कि ये ऑब्वियस है या नहीं, तो ऊपर कैसे नीचे इतना कर सकती है, मतलब।
बिना पूछे लोग जज करते हैं। अमेरिकन लैब जो है वो पतला होता है, थोड़ा लंबा होता है, थोड़ा भौंकता ज़्यादा है, चिड़चिड़ा थोड़ा ज़्यादा होता है। ये इंग्लिश लैब होता है, ये कम भौंकते हैं और बहुत ज़्यादा नहीं भौंकते और आराम से बैठे रहते हैं। अमेरिकन लैब और इंग्लिश लैब में बहुत डिफरेंस है। अमेरिकन इंग्लिश लैब का थोड़ा फेस भी हैवी होता है और अमेरिकन लैब का फेस जो है वो बहुत पतला होता है। दो चीज़ें होती हैं अगर आप अमेरिकन लैब लेना चाहिए या इंग्लिश लैब। देखो, अगर आप घर की रखवाली करना चाहते हो, अगर आप चाहते हो कि चोर चोरी करने के साथ साथ dog को भी उठा के ना ले जाए, <laughs> तो आप अमेरिकन लैब वाले, क्योंकि वो बहुत ही चुस्त होते हैं, वो उसी टाइम बहुत भौंकते हैं जब भी कोई आ जाए। तो इंग्लिश लैब जो है वो भौंकता नहीं है, वो वो तो पीछे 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 पूंछ ला के आपको प्यार करेगा, सब कुछ करेगा। हाँ, इंग्लिश लैब अमेरिकन लैब कभी कभी काट भी देता है, कभी कभी नहीं काटता है, वो उसके मूड पे है। जा वैसे ज़्यादातर ऐसा कभी हुआ नहीं है। वो बस जो अनजान व्यक्ति होता है, ठीक है, जिस पर उसको डाउट होता है कि हाँ ये कुछ करेगा, फिर अगर उसको ट्रेनिंग दोगे, नहीं तो वो काटता नहीं है। तो इंग्लिश लैब और अमेरिकन लैब में आपको अब समझ आ जाना चाहिए कि इंग्लिश लैब थोड़ा हैवी होता ही होता है और अमेरिकन लैब जो है वो पतला होता है। उसको आप जितना मर्जी खिलाओगे वो जल्दी मोटा नहीं होता है। अमेरिकन इंग्लिश लैब हो ही जाते हैं, चाहे आप मॉर्निंग इवनिंग। अब इसकी सिर्फ जो डाइट है वो मॉर्निंग और इवनिंग है, ये भी नहीं है कि हम इसको सारा दिन खाना डालते हैं। अब मॉर्निंग और इवनिंग डाइट देते लोग कहते हैं यार इसे खिलाना बंद करो। अरे यार मॉर्निंग इवनिंग डाइट में भी वो भी इतनी इतनी सिर्फ इतनी सी डाइट देते हैं, मतलब ये मेरे हाथ जितनी है बस सिर्फ इतनी डाइट, और उसको भी आप बोलो खिलाना बंद कर दो, क्या हुआ है। हम इसको गेम पे भी लेके जाते हैं, बाहर खेलने भी लेके जाते हैं, रील्स में आपने देखा होगा हम ग्राउंड में भी लेके जाते हैं, और ये सारा दिन ऊपर नीचे भी करती रहती है। तो इसको हम डाइट जो देते हैं वो थोड़ी सी अच्छी देते हैं, जिसकी वजह से ये स्ट्रॉन्ग है। आप इसको चिकन लीवर डाल सकते हो अपने dog को। आप अपने dog को चिकन जो है, चिकन लीवर जो है बट सर्दियों में देना है, गर्मियों में कभी नहीं देना, ये चीज़ याद रखना। चिकन रेगुलर मत दिया करो, ठीक है। एप्पल खिला सकते हो, कैरेट दे सकते हो, सर ये सब चीज़ें इनकी सेहत के लिए बहुत अच्छी है। तो जब से ये लाइफ में आई है ना, मतलब काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स भी सॉल्व हुई हैं। कहते हैं घर में पॉजिटिविटी आ जाती है, तो इसकी वजह से हमारे घर में बहुत सारी पॉजिटिविटी आ चुकी है। आ, बहुत कुछ चेंज हुआ है इसके बाद, नज़रिया बदल गया, बहुत कुछ हुआ, मतलब अब बता नहीं सकते, जो dog लवर है उनको तो पता ही होगा। तो आप देख ही सकते हैं कितनी स्वीट है, चुप करके बैठ गई, अब खरांटे मार रही है। तो ऐसी ही और नॉलेज वाली मैं वीडियो आपके लिए लाता रहूँगा। अभी आपको समझ आना आ जाना चाहिए कि अमेरिकन और इंग्लिश लैब में कितना फ़र्क है, ठीक है। तो ये वीडियो और भी हम अच्छी अच्छी वीडियो बनाएंगे, और वीडियो आपको अच्छा लगे लाइक करना, शेयर ज़रूर करना और सब्सक्राइब किया बगैर बिल्कुल मत जाना।